बाते करते हम खेतों की और उसके रखवाली की हम बेजों के बाते करते उस्तम जलसं सादन की हम तभी में की बाते करते बसलों के तपादन की हर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को किसान भाय बेर्मन नमस्कार जोहार कृशी दर्शन कारिकर में रोरोमन के बहुत बहुत स्वागत है स्वागत है और स्वागत रही और हरमेशा कही ले हम कि खेत हो या बारी पशुपालन हो या फुलवारी हर किसिम कर जनकारी रोरोमन के कृशी दर्शन में मिलेला हैने तो आपन कारिकरम के आगे बढ़ाई से पहले चलू हमने देखा थी कृशी समाचार नमस्कार कृशी समाचार में आपका स्वागत है मैं हूँ अर्चना आईए देखते हैं आज क्रिशी समचार में क्या है खास बीजोप्चार योजना से लाभानवित हो सकते हैं क्रिशक मल्चिंक विदी का प्रयोग कर किसान हो सकते हैं लाभानवित ओपन मिल्स समर सेवल पंप सिचाई कारिय को करता है आसान कीट व्याधियां और रोग फसलों पर लगते हैं जिस कारण कभी कभी किसानों को काफी नुकसान उठाना पड़ता है यदि बुआई से पूर्व बीजों को उपचारित कर लिया जाए तो 75 फीसदी तक रोग व्याधियों और बीज जनित रोगों से बचाव किया जा सकता है राजिय के क्रिशक सभी फसल की बुआई बीजों को उपचारित करके ही करें इसके लिए राजिय में सीड ट्रीटमेंट कैंपेन यानी बीजों क्चार प्रचार कारेकरम चलाई जाती है किसान भाईयों खेती बारी वेग्यानिक वीधियों द्वारा करना बहुत ही लाप्रद होता है ऐसा ही एक विधी है मल्चिंग मल्चिंग विधी का प्रयोग कर आप सीचाई जल की बचत कर सकते हैं इससे खर पत्वार की समस्या कम होती है खेती बारी में होने वाले लेबर एवं आन्य खर्चों को भी मल्चिंग कम करता है और साथी उत्पादन लगभग देड़ गुना तक बढ़ता है मक्के की फसल में स्वीट कौन हमारी जार्खन के लगभग सभी क्षेतरों में लगाये जाता है जो किसान भाई इस समय स्वीट कौन लगाने के इच्छोक हैं वे स्वीट कौन के उन्नत प्रभेदों का चुनाओ करे स्वीट कॉर्ण के उन्नत प्रभेदों में सूगरी 75, मिष्थी, माधुरी और प्रिया बहतर माने जाते हैं वर्तमान समय में इनकी बुआई की जा सकती है एक हेक्टेर भूमी में 10-12 किलोग्राम की दर से बीज परियाप्त होते हैं बुआई से पूर्व बीजों को उपचारित कर लेना अच्छा होता है स्वीट कॉर्ण के ये प्रभेद 80-85 दिनों में तयार हो जाते हैं तथा 200-250 कुइंटल तक स्वीट कॉर्ण की उपज पाई जा सकती है अरहर की फसल में यदी फूल जादा लग रहे हैं और फलन कम हो रहा है तो संभवता खेत में बोरौन की कमी हो सकती है ऐसी स्थिती में अरहर की फसल में बोरौन का छिड़काओ करना बहतर होता है विशेश परिस्थिती में कृषिविशेश अग्य की सलाह अवस्यले खेती बारी में सिचाई कारिये को आसान बनाता है ओपन मिल समर सेवल पंप यह पंप गहरे कुओं तलाब नहर इत्यादी से पानी खीच कर खेतों तक आसानी से पहुचाने में सक्षम है गहरे कुओं दूरिस्थित तलाब नहर या अन्य जल श्रोतों से पानी खीच कर खेतों तक पहुचाता है यह उपन मिल समर सेवल पंप यह पंप सीचाई कारिये में लगने वाले मेहनत और मजदूरी की बचत के साथ समय की भी बचत करता है कम जल उपलबधता वाले जगहों में इसकी उपियोगिता बहुत है यह उपकरन बाजार में उपलबध है अज राज्य के कुछ प्रमुक शहरों के मौसम के मिजास पर आज राज्य के कुछ प्रमुक शहरों के तापमान इस प्रकार दर्ब्ष किए गए राची अधिक्तम 34 दिग्री सेल्सियस, निउन्तम 20 दिग्री सेल्सियस डेवगार अधिक्तम 17 दिग्री सेल्सियस, निउन्तम 19 दिग्री सेल्सियस जम्षेटपूर अधिक्तम 17 दिग्री सेल्सियस, निउन्तम 22 दिग्री सेल्सियस क्रिशी समाचार में आज इतना ही जान रहे कोरोना अभी तक खतम नहीं हुआ है अब नए रूप में हमारे सामने है इसलिए बचाओ के सभी नियमों का पालन करते हुए सारे काम करें सभी टीके अवस्य लगवाएं अगले अंक में फिर मुलाकात होगी नए क्रिशी समाचारों के साथ तब तक के लिए दीजे इजाज़त नमस्कार जोहर भोजन, जल और शुद्ध वाता बरण हमारे जीवन का मुख्य आधार है और क्रिशी इसका मूल स्तंब पिछले साथ वर्षों में विज्ञान अधारित क्रिशी का व्यापक प्रसार हुआ है साथ ही कृत्रिम संसाधनों के बढ़ते प्रयोक से क्रिशी की सतत क्षमता पर चिंताएं बढ़ी है प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के दूर दर्शी नित्रित्व के अंतरगत रसाइम मुक्त जैविक खेती एक महत्वा पूर्ण प्रयास है रसाइम मुक्त जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए पाँच वर्ष पूर्व सरकार ने परंपरागत कृशी विकास योजना तथा उत्तरपूर्व भारत में जैविक मोले श्रिंखला योजना आरंभकी और्गेनिक फार्मिंग को देजबर में बढ़ावा देने के लिए सरकार अनेक प्रयास कर रही है इसके लिए परंपरागत कृशी विकास योजना के तहट काम किया जा रहा है ना सिर्थ और्गेनिक फार्मिंग को बल दिया जा रहा है बलकि उसके लिए बैल्यू एडिशन और मार्केट की व्यवस्ता भी की जा रही है भारत सरकार एवं किसानों के सम्मिलिक प्रयासों से आज देश के लगभग्छा 30 लाग किसान और 30 लाग हेक्टेर क्षित्र में जैविक खेती कर रहे हैं इसके अतरिक्त हमारे देश के अनेक ऐसे क्षित्र हैं जहां आज भी पारंपरिक जैविक खेती हो रही है इन पारंपरिक जैविक खेत्रों को जैविक प्रमानी करण सुलब कराने हे दू PGS के अंतरगत लार्ज एरिया सर्टिफिकेट का प्रावधान किया गया है इस प्रक्रिया की विशिष्टता ये है कि इसमें प्रमानी करण मात्र 2-3 महिनों में हो जाता है जबकी सामान्य परिस्थितियों में इसमें 2-3 वर्ष का समय लगता है अंडमान निकोबार केंदर शासित प्रदेश के कार निकोबार एवं नैनकावरी वीप समूं देश के सर्वप्रथम ऐसे प्रमानी करथ जैविक खेत्र रहे अभी हाल ही में समपूर्ण लक्ष द्वीब को जैविक खेती के रूप में प्रमानित किया गया है वर्ष 2016 में सिक्किम राज्य पूर्ण जैविक क्रिशी राज्य के रूप में प्रमानित हो चुका है सुदूर उत्तर में हिमाले श्रिंखला के बीच स्थित लगदाख ने भी पूरण जैविक के लक्ष की ओर बढ़ना शुरू कर दिया है जैविक उत्पादों को बाजार सुलब कराने तथा किसानों की उपभोगताओं तक पहुँच बनाने के लिए एक समर्पित जैविक खेती बोटल भी बनाया गया है जैविक खेती बोटल के जानकारी मंच और विपणन मंच के माध्यम से किसानों को उच्च गुणवत्ता उत्पादन तथा बाजार उपलब्ध कराया चा रहा है आशा है देश के सभी रज्य अपने जैविक खेत्रों का विस्तार करेंगे और देश में जैविक क्रिशी क्रांती को मजबूत करने में योगदान देंगे जैविक उतपादों की देश और विदेशों में बढ़ती मांग तथा जैविक उतपादों का बढ़ता बाजार, किसानों की उपभोगताओं तक पहुंच तथा जैविक FPO द्वारा जैविक क्रिशी व्यापार में भागिदारी हमारे किसानों को अपनी आय बढ़ाने का आवसर दे रहा है पिछले पांच वर्षों में जैविक क्रिशी उत्वादों का निर्यात दोगुने से अधिक बढ़कर साथ हजार करोड रुपए से अधिक का हो गया है और इसमें प्रतिवर्ष 20 प्रतिशत से अधिक की व्रिधी हो रही है उम्मीद है पारंपरिक शेत्र के किसान भी इस बढ़ते बाजार से लाभान विठोंगे और जैविक क्रिशी आंदोलन को आगे बढ़ाएंगे किसानों की मुस्कात सम्रिध हिंदुस्तान की है बहचान किशान भाएंवन बिष्टान के बाद रोर में के फिर सवाकत है चलू अपन कारीकरम के आगे बढ़ाती जानकारी को और आज कर जानकारी कि जानकारी है कि जार्खन में गर्मा मांका कर खेती और प्रभेत कर बारे में तो किसान भाय बेंबन जे भी किसान भाय बेंबन गर्मा मका कर खेती करा था और परभेद कर जनकारी नक्रे तो चलो रौरोमन के सीधे अंपिचर कर माधियम से ही इकर जनकारी दुआ थी मक्का को विश्व में खादान फसलों की रानी कहा जाता है क्योंकि इसकी उत्पादन शमता खादान फसलों में सबसे अधिक है पहले मक्का को विश्वेश रूप से गरिबों का मुख्य भोजन माना जाता था लेकिन अब ऐसा नहीं है अब इसका उत्पादन बड़े पैमाने पर किया जाता है जारखन में भी मक्के की खेती काफी बड़े पैमाने पर होती है गर्मा मक्का भी यहां खूब होते हैं किसान भाईयो जारखन में सबसे ज़्यादा मक्का खरीब के मौसम में होता है क्योंकि यहां बरसाती मक्का की खेती होती है दूसरे परदेशों में आप देखेंगे तो रभी में और गर्मा में ज्यादा मक्का की खेती होती है लेकिन जहां सीचाई की सुविदा है वहां किसान भाई हमारे गर्मा में भी मक्का लगा रहे हैं और अच्छा उत्पादन प्राप्त कर रहे हैं और कुछ जीला आप देखेंगे जैसे आपको गढ़वा हुआ, प्लामो हुआ, लातेहार हुआ या फिर आप चले जाएए लुःदगा में या राची में तो ऐसे जीला है जहां पर गर्मा में भी मक्के की खेती हो रही है और अच्छा उत्पादन होता है यहां पर इसलिए इसको लाइक भी करते हैं किसान भाई और इसकी जादा से जादा खेती भी कर रहे हैं इसमें गर्मा में अगर खेती करते हैं तो प्रभेद का चुनाओं आपको ध्यान से करना पड़ेगा कम ओधी वाला प्रभेद का चुनाओं करना पड़ेगा जिससे फिर खरीप में आप दूसरी फसल ले सकें तो कम ओधी वाला जो प्रभेद है मात्र असी दिन में जो तयार होता है वह है विवेक संकरमक्का जो अपने हां के लिए अनुसंसित है तो विवेक संकरमक्का मात्र असी दिन में तयार हो जाएगा इसकी खेती करें इसके बाद आपको विश्टा क्रिश्री विश्विश्विद्याले का प्रभेद है बी ए यू एमेच पांच और एक प्रकास भी वराइटी है जो नंबे दिन में आपको तयार हो जाता है तो कि मार्ट से अप्रैल तक गर्मा मक्के की दूआई की जा सकती है इसकी फसल मई के अन्तिम पखवारे से लेकर जून की प्रथम पखवारे तक पक जाती है मक्के में आपको ध्यान देना है कि उसकी सीचाई तो आपको करना ही पड़ेगा लेकिन सीचाई के साथ साथ खाद कितना दिया जाए क्योंकि किसान भाई अपने हाँ क्या करते हैं कि यूरिया और डियेपी का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं पोटास का इस्तमाल नहीं करते हैं जबकि पोटास की मात्रा भी बहुत जरूरी है बगर पोटास के आपको अच्छा उत्पादर नहीं मिलेगा इसलिए आप बुआई के समय प्रती डिस्मिल के हिसाब से आधा किलो डियेपी और लगभग एक पाउ से तीन सो ग्राम पोटास खाद जो लाल खाद होता है एमोपी जिसको बोलते हैं और साथ ही साथ एक पाउ यूरिया बहाई के समय आपको देना है और उसके बाद जो पहली सीचाई करते हैं उस समय आपको एक पाउ से तीन सो ग्राम करीब में यूरिया आप दे सकते हैं यूरिया के बदले आजकल न नैनो यूरिया या नैनो नाइट्रोजन दोनों बोला जाता है तो उसका इस्तिमाल आप कर सकते हैं उपर से काफी अच्छा ले जाने में भी असान है एक एकड़ मात्र आधा लीटर लगता है और तीन एमेल लगवक धाई से तीन एमेल परती लीटर पानी मिला कर स्प्रे कि जाता है तो उपर से जब यूरिया देते हैं उसके बदले आपको इसको अगर देंगे तो आपको ज्यादा फैदा होगा क्योंकि जो यूरिया देते हैं वो ज्यादा ज्यादा बरबाद होता है मात्र लगवक 30% ही कामयाब हो पाता है जबकि 99 यूरिया 80% एबजॉर्ब हो चलवाई शेत्रों में मक्का की खेती घर के आसपास के खेतों जिनने बारी कहते हैं वहां की जा सकती है। और सीचाई देना चाहिए नहीं तो दाने सीकूर जाते हैं उपज कम हो जाते हैं। और उसका जो जिसको फुनिगी बोलते हैं या फिर सिर्ष बोलते हैं या कलसी भी बोलते हैं लोगे हांं तो कलसी को ही खा जाता है और उसका बढ़वार नहीं हो पाता है। इसके करण पौधा बरबाद हो जाता है तो आपको जब भी घुटना के बराबर जब मक्का हो जाए तो आपको अपने फिल्ड में देखना है कि यहां कीड़ा तो नहीं लग गया है जिसको टॉप बुरर बोलते हैं उसी समय सबसे अच्छा तरीका है कि कोई भी दानेदार द डबा में भर लीजे और उसमें का मेरा और graham के को दाले मिղा कर उसको बढ़िया ंद्अ आपको जोना बहा कर देखिए इसमें के आजवा को बहलɑक को इननगा नहीं है लेकिन 6-7 दाना आपको दाले का गिरना चाहिए तो समन्झ कईए कि शे ज्यटी आपने बनाकर और उसको क्या कीजिए कि प्रतेक पौधा के सिर्ष पर जारते हुए चले जाईए कि 6-7 दना आ कुछ बालू के कन पौधे के अंदर चला जाए इससे क्या होता है कीड़ा बहुत जल्दी मर जाता है मक्का वास्तम में एक ग्रिश्म काली फसल है सभी अवस्थाओं में तापमान 200 डिग्री सेंटिग्रेट के आसपास होने चाहिए अब चुकि अगर आप गर्मा मक्के की खेती करेंगे तो जाहिर है पानी की जरुवत खेतों को अधिक पड़ेगी इसलिए गर्मा मक्के के लिए ऐसे प्रवेद का चर्ण करना चाहिए जिससे सिचाई में आसानी हो और उत्पादन भी अधिक से अधिक हो सके तो किसान भाई बहुत जरूरी है कि मिट्टी जाँच से का फाइदा होए ला है ने देखू माति से आदमी कर जीवन जूडल है जंगल है खेत है बारी है माति कर बिना कृसी तो भाई संवहुए नखμε है ने तो चलू कि कर में माति जाँच कर विसे जनकारी चाहिए तो सीधे में चलती हमरेकर ये जिसससाव्य हं खोरक्त के चाहिक है औराम जींच है और मिरुदा-स्वास्त जांच्छ के नहीं नहीं करने हैं किशान भाई नाइट्रोजन फास्फोरस फोटास अब सीधा सीधा बोल सकते हैं यूरिया यूरिया को हमारे किशान भाई यहां सलफेट बोलते हैं वो किसी और दूसरी खात को कम परियोग करते हैं लेकिन यूरिया का परियोग करते जाते हैं करते हैं कि आधिक मात्रम पर्योग करने से फसले गिर जाती हैं तो इसके लिए हम किशान भाईयों को सबसे पहले सलाह देंगे कि मिर्दा जांच मिर्दा जांच कैसे वो कराएं मिर्दा जांच करने के लिए जिस भी प्लाट की मिट्टी का वो जांच कराना चाहते हैं उसमें से लगवग 5 जगा से भी आकार का 6 इंच तक का अईसी जगा से नहीं मिट्टी लें जहां से वहां गोबर इकठा किया गया है या बहुत सारे कुड़े कचरे इकठा किये गये हैं तो इसलिए उस प्लाट से हम पांच जगा से चारूप कारनर्स मतला आईसी इसी जगा से लें सेंपल पहले उपर से थोड़ा सा साफ कर दें घंस गार साफ करने करा दद भी के आकार निशान बना लेंगे तो उसकी मिट्टी जो है बाहर कर दें और दोनों किनारों से जब भी उनका बन गया novata से तो इस किनारे से एक एक किनारे से मिट्टी नीचे तकाई से करके ले सकते और उस मिट्टी को पाचो जगा की मिट्टी को मिला दें पाचो जगा की मिट्टी मिलाएंगे लगवग 5 केजी मिट्टी हो जाएगा यह केजी एक एक जगा से लेंगे तो मिट्टी 5 केजी हो जाएगे उसको पूरी तरह से अच्छी करते जाएं जब उनके पास आधा केजी मिल जाएगा उसको वह एक प्लास्टिक का बैग में रख लें लेकिन उसको पुरा महीन बारी करने के बाद जो है उनको दूसरी चीजे भी बताना चाहेंगे बरसात के समय में ना लें चुकि 15 दिन पहले 15 दिन आगे पीछे बरसात ना हुआ हो चुकि बहुत माश्यार हो जाता उस समय जब हम मिट्टी का सेंपल लेते हैं तो उसमें गीला गीला डेला टाइप का बन जाता है बारी करने में बहुत दिक्कत होती जब वह सूखे में मिट्टी का सेंपल लेंगे उसको वह टेस्ट के लिए मतलब उसका जो है जात के लिए नीट्रोजन फासवोरस वोटास की कितनी मात्रा या सूख पोशकतनी मात्रा उनको जैसे मक्का हुआ अब बता दीया जाता है सब्सक्राइबूर सक्तना लेसं फास्फॉर पोटास आता है। इसलफर उंको इस-मात्रा को बता दिया जाता है। मिर्दा स्वास्त की जब बात आती है तो वो घर्मी में एक जुताई आवश्य करवाएं, गर्मी का मतलब यह है कि यहां के किसान सिचाई करके जुताई नहीं करा सकते हैं, चुकि यहां पूरी तरह से वर्सा आधारित खेती होती है, वर्सा आधारित खोती होने के कारण उनसे हम यहीं निवेदन करते हैं, कि वो कल्टिवेटर से जुताई करेंगे, तो उनकी गहरी जुताई होगी, गहरी जुताई होने से जितने कीडे, मकोडे, अंदर पिल्लू पड़े रहते हैं, वो चुकि टंपरेचर हाई होता है, उस समय वो मर जाते हैं, गर्मी की जुताई बहुत आवेश्यक हैं, गर्मी क एक समय में गोबर का खाथ उनके गढ़ड़ा से निकाल करके फेतों में डाल देते हैं मिटता उनके समझ में यह आता है थामिदा जाद के लिए हम अपने द्यान देते हैं कि हमें कभ कौशा कऊन सी दवा खाना है तो कि मिट्टी में भी करना है जब गर्मी में तो उनकी खाद डालने से कोई फायदा नहीं होता है इसलिए जब वो पहले बार साथ आये तब ही गोबर की खाद डाले और अच्छा सा उसको जिताई करके खेत में मिला दें और इसके आगे बात आती है मिटी के स्वस्त कैसे रखा जाए जब बरसात आती है उनको क्या बोलते हैं धायचा यहां पर जो है अभी हरिखात की हम लोग बात करते हैं जिससे जैवी कारवन उनके खेत का जब बढ़ेगा उनकी फसल उत्वादन चमता बढ करेंगे द्हाचे के बीज को तो धीरे धीरे वह बढ़ता जाता है और नियाई स्टेज उसको अंग्रेजिम बोलते हैं जब घुटने का आकार का हो जाए बरसात आना शुरू हो जाता है तो वह बढ़ने लगता है बरता है तो इसकी हम लोग किसानों से ही कहते हैं उस समय उसकी उनको अगर रोटा वेटर से जुताई करा करके पानी में उसको सड़ा देते हैं सड़ा देंगे तो उसके बाद उनके खेत की उर्बरा सक्ती इतना पढ़ जाएगी उनको राशाइनिक खादों के परियोग की मात्रा कम करनी पड़ेगी और उनके मिट्टी का स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा इस परकार से हमारे किशान भाई मिट्टी की जांच करा करके जांच के आधार पर अपने खेतों में वरग डाल करके और हरी खाद का परियोग करके हरी खाद का परियोग हमारे किशान भाई यहां बहुत सारे जानते ही नहीं हम लोग कृशी विज पुरी तरह से बदल जाता है और तेसरी बात उनको क्या ध्यान देना है गर्मी में मेरबंदी करना है मेरबंदी बरसात होती अब इस नहीं करते हैं तो मीठी के बहुत सारे पोशक्तत तो नीचे भागा कर चले जाते हैं तो उनके जो खाद फार कर देखे के संपराज़ा कर दिए धिरे धिरे दिरे UP कर दो ant- Rudolf Adelnikां कि देखेसे दभीया ही किन लेवाई ए करबारे में बताना जरूरी है सेले लर्यमान पता के लिखू पता है कारिकरम क्रिशी दर्शन द्वारा केंदर निदेशक दूर दर्शन केंदर राती रोडराची और पिनकुट संखा है आठ तीन चारे सुनी सुनी एक तो लर्यमान आज मनोज वर्मा के इजाज़त देव मकील एहे दिना और एहे बेरा नमाजान कारिक्साथ अरूपस्तित्वप तब तक इजाज़त देव नमस्कार जोहर कारिक्स में राती आची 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 तेव